सो हेलो एवरीबॉडी, दोस्तों कुछ इस तरह का जो डॉक्यूमेंट है वो आप लोग सभी के बहुत सारे बच्चों के कॉलेज के ग्रुप में सर्कुलेट किया जा रहा है, कोचिंग सेंटर्स में सर्कुलेट हो रहा है और इसमें ऑफलाइन एग्जाम को लेकर के लेकर दिखाया जा रहा है कि ऑफलाइन एग्जाम होगा, इसके लिए यूजीसी ने कहा है। तो बच्चे बहुत घबरा गए क्योंकि कल ही वेस्ट बंगाल गवर्नमेंट ने एडवाइजरी दिया है कि ऑनलाइन एग्जाम लेना है। हमारे वेस्ट बंगाल में जितने भी यूनिवर्सिटीज़ हैं सारों को, सारे को एडवाइस दिया गया है कि आप ऑनलाइन एग्जाम लीजिए और सारे यूनिवर्सिटी जो है वो गवर्नमेंट के अगेंस्ट में जाएंगे नहीं, तो मोस्ट प्रोबेबली मैक्सिमम जो 99% यूनिवर्सिटीज़ जो है वो ऑनलाइन एग्जाम ही लेंगे। बट दोस्तों अचानक से अगर यूजीसी से ऐसा कोई नोटिस आता है कि ऑफलाइन एग्जाम होगा तो इसका क्या इंपैक्ट पड़ता है और ये नोटिस सही है भी कि नहीं है, ये मैं आपको बताने वाला हूँ। दो मिनट रुक जाइए, मैं आपको सारा बताता हूँ। तो दोस्तों चलिए वीडियो को लास्ट तक देखिएगा और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करिएगा। पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब मारिए, शेयर मारिए और हाँ, पढ़ाई का रिलेटेड सारा वीडियोस हम लोग यहाँ पर चैनल पर देते हैं तो आप पढ़ेंगे भी। दोस्तों पहले नोटिस पढ़ते हैं। लिखा हुआ है offline examination in all universities, semester courses for all upcoming semester in their home centre. बोला है आने वाले सारे सेमेस्टर्स ऑफलाइन के लिए लिए जाएंगे और होम सेंटर में लिए जाएंगे। As all the colleges and universities are operating while maintaining COVID nineteen protocols, so offline examination can be taken while maintaining physical distancing. चाहे तो ऑफलाइन एग्जाम लिया जा सकता है। ये 10 दिसंबर का ही नोटिस है। So all the universities are hereby advised to conduct all current and future semester examination in offline mode. आने वाले सारे एग्जाम्स जो है वो ऑफलाइन मोड में लेना है आपको, कोविड नाइन्टीन प्रोटोकॉल्स को फॉलो करते हुए। Universities are requested to take proper precautionary measures for the preparation of conduct preparation of conducting examination in offline mode. देखिए मैं आपको बताता हूं कि नोटिस एब्सोल्युटली फेक है। सर कैसे? पहला बात तो आप यूजीसी के वेबसाइट पर जाएंगे तो आपको ऐसा कोई नोटिस दिखेगा नहीं, 10 दिसंबर का कोई नोटिस नहीं है। दूसरा, अगर आप यूजीसी के वेबसाइट पर जाते हो तो आपको ऐसा कोई नोटिस दिखेगा नहीं, यूजीसी का ट्विटर हैंडल पर भी ऐसा कोई नोटिस दिखेगा नहीं। और तीसरा मैं आपको प्रूफ देता हूँ कि ये यहाँ पर एक लाइन लिखा हुआ है, देखिए इंग्लिश कितना गलत लिखा हुआ है, बोलते हैं ना, इसीलिए चीटिंग करने के लिए भी पढ़ा लिखा होना जरूरी है। देखो क्या लिखा हुआ है, universities are requested to take proper precautionary measures for the preparation of conducting examination, preparation of conducting examination. तो इतना खराब इंग्लिश का स्ट्रक्चर यूजीसी का तो एटलीस्ट नहीं है भाई। सो दोस्तों ये नोटिस अभी तक के इंफॉर्मेशन के हिसाब से ये नोटिस एब्सोल्युटली फेक है, क्योंकि इसी यही बात मैंने सीयू के जो वायरल हो रहा था उसमें भी मैंने आपको बताया था, तो बहुत सारे बच्चे बोल रहे थे कि आप क्या बोल रहे हो। दोस्तों जब तक कोई नोटिस वेबसाइट पर नहीं आता है उसको हम लोग फाइनल नहीं मानते हैं, और ऊपर वाला अल्लाह ईश्वर भगवान से आप दुआ करिए कि नोटिस फेक ही हो, ये नोटिस वेबसाइट पर ना ही आए, क्योंकि अभी अभी तक ये वेबसाइट पर नहीं आया है, इसका मतलब ये एब्सोल्युटली फेक हम लोग इसको मानते हैं। तो दोस्तों वीडियो को शेयर करें, दोस्तों को दूसरों को कंफ्यूज होने से बचाएं और चैनल को सब्सक्राइब करते रहिए। पढ़ेंगे, पढ़ाएंगे, सीखेंगे और सिखाएंगे। चलिए।